नमस्कार, Good Luck Tips कारिक्रम में आप सभी का स्वागत हैं और मैं हूँ आपके साथ जग्यासर शर्मा और आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जानी माने जोतिशाचारे पंडित मुकेश शास्त्री जी पंडित जी बहुत बहुत स्वागत है आपका जैशी किष्णा, जैमाताकी, वेरी गुड्मानिंग टू आल तो दर्शको आज गुड्लक टिप्स में हम खास तौर पर चर्चा करने वाले हैं आज के राशी फल के बारे में राशी के अनुसार कैसा आपका दिन रहेगा, क्या कुछ खास आपको आज के दिन करना है जानेंगे पंडित जी से और शो की शिरुवाद करते हैं मेश, व्रशप और मिथुन राशी के साथ गुर्लक्टिफ कारकम के सभी दश्कों के उपर भरगवाण शी हरी का, मा लक्ष्मी का, मा बगला मुखी का आज शिरुवाद और कप्यदस्ट्री हमिशा बनी रहे, आप सभी का कल्याण हो दोस्तों आज आपके पसंदिता शो गुर्लक्टिफ में हम बात करेंगी, आज के दैनिक राशी फल के बारे में तो कैसा रहेगा राशी अनुसार आज आपका दिन, आज के दिन को शुब बनाने के लिए आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, इन सब पे चर्चा करेंगे साथ ही जानेंगे आज के गुडलक्टिप्स और आज के दिव्यमंद तो जल्दी से कागच कलम लेकर बैठ जाएए, लिखते जाएए, समस्ते जाएए इस तरह की महत्पून जानकारी सिर्फ और सिर्फ आपके पसंदिदा न्यूज चैनल फॉस्ट इंडिया न्यूज राजस्तान के आपके पसंदिदा शो गुडलक्टिप्स में ही दी जाती है चलिए शुरुआत करते हैं आज के दैनिक राशिफल के साथ हमेश राशी, हमेश राशी वाले जो हमारे दशक हैं आज के दिन की शुरुआत नोकरी से जुड़ी, कारिश्यत्री से जुड़ी समस्याओं को सौल्व करने से होगी, हल करने से होगी यदि आप किसी कंपेटिशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आज उस कंपेटिशन में आपकी जीत हो सकती है बशर्ते आप पूरी महनत से और लगन से उस competition को fight करें affection के मामले में प्यार के मामले में आज का दिन आपके लिए ठीक रहने वाला है but you have to be careful regarding your health स्वास्त का ध्यान आज आपको रखना बेहत जरूरी होगा don't get to be emotional today आज के दिन क्या करें इसके ओपर भी चर्चा करते हैं आज के दिन की सफलता के लिए शिया हनमान जी माराज के चित्र के समक्ष हनमान चालिसा का पाट कीजेगा यह निशित तरपर आज का दिन सफलताओं से भरा रहेगा आज क्या नहीं करें ये भी महत्पुन बात है तो आज हमारे मेश राशी वाले जो दशक है आपको किसी भी तरह के आर्गुमेंट से वाद विवाद से बचना होगा आप सबी इसका ध्यान रखेगा चलिए आप जानते हैं व्रशव राशी के बारे बे व्रशव राशी वाले जो हमारे दशक हैं आज आप अपने में मस रहेंगे खुश्णुमा मन बना रहेगा आज आपका यू फील कूल कूल हैपी हैपी टुडे ज्यान रखिएगा आज आपके लिए एक फलसफा है एक गुरू मंतर है वो क्या है किसी भी विरोधी की शत्रू की अगर कोई आपका विरोधी आपका कोई शत्रू है और अगर आपकी वो आलोचना करता है आपको किडिसाइस करता ही तो आज अपने किसी भी विरोधी की किसी भी शत्रू की आलोचना की तरफ आपको बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है You have to concentrate on your work आपको सिर्फ और सिर्फ अपना काम करते रहना है अर्जुन की आँख सिर्फ मचली के उपर थी लक्षे के उपर ध्यान दीजेगा निशित पर सफलता एक दिन जरूर आपके कदम को चूमेगी जो अपने लक्षे की तरफ ध्यान देते हैं सफलता उनके आसपास मंड़ाती है आज आप अपने शोशल सर्किल में मेल जोल बढ़ाने में काम्याब हो सकते हैं तो आपका जो शोशल सर्किल है उसों मेल जोल बढ़ाईगा सबसे है राजी खुशी बात कीजेगा हस्ते मस्कराते बात कीजेगा और कोई किटिसाइज करें तो उसके उपर आज ज्यादा कंसंट्रेट करने के आपका आउशकता नहीं है रशब राशी वाले हमारे दर्शकों को आज क्या करना चाहिए ये भी जान लेते हैं तो आज रशब राशी वाले जो दर्शक है आज के दिन की सफलता के लिए यदि कहें आपको अपाहिज व्यक्ति दिख जाए अपंग व्यक्ति दिख जाए जो बैसाखियों को हो वीलचेयर के उपर हो तो ऐसे अपाहिज अपंग व्यक्ति को एक समय का कम से कम एक समय का भोजन आज आप अवश्य करा दिजेगा ये निशित तोर पर आज आपका दिन सफलताओं से भरा रहेगा आज क्या नहीं करें ये भी बहुत मैट्पून चीजे तो रशब राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज ऐ कारण बगर किसी कारण के बगर किसी बात के अपने साथी बंदूओं के उपर अपने परिवार जनों के उपर शंका नहीं करनी है शंका नहीं करनी किसी भी तरह का शंशय नहीं करना है इस बात का आप सभी दश्यक ध्यान रखेगा वरशब राशी वाले विशेश दोर पे चलिए अब बात करते हैं मिथुन राशी के बारे में मिथुन राशी वाले जो हमारे दश्यक है ये जानते हैं कि आज का दिन कैसा रहेगा आपके लिए आज आप दूसरों के इमोशन्स को पहचानिएगा सामने वाला आपसे किस तरीके से बात कर रहा है उसके मन में क्या है उसका इमोशन क्या इंडिकेट कर रहा है अगर आप दूसरों के emotions को पहचान कर उसके अनुसार उनके साथ treat करेंगे उनसे बाचीत करेंगे उनके अनुसार चलेंगे निशित तोर पर आपको काफी आत्वसंतोश होगा self satisfaction महसूस होगा अगर हम किसी से अच्छे से बात कर लेते हैं उसको लगता हुआ हमारी problem को share कर रहा है और हम उसकी problem को सुनके उसको समाधान बताते हैं तो एक self satisfaction होता है कि हमने किसी को सही दिशार दी है कभी कबार दूसरों की बात सुनने में कोई परहेज नहीं होता है कोई आप से कुछ कहना चाहता है तो बैठिएगा समय दीजेगा आज उसको सुनिएगा चाहे आपके पतनी हों, चाहे आपके बच्चे हों, चाहे आपके कोलेक्स हों, चाहे आपके साथ काम करने वाले हों आफिस में भी टीम वर के जरिये ही, आज आप किसी कठिन समस्या का समाधान निकालने में सफल हो सकते हैं आप जहां कारिशेतर है जो आपकी टीम है, उस टीम के सपोर्ट से कोई बड़ी प्रॉब्लम अगर आपके सामने है तो पूरे टीम के सपोर्ट से उस प्रॉब्लम से आज आप निकल सकते हैं तो कुल मिला के आज आपका दिन अच्छा रहने वाला है अब ये समझ लेते हैं मिथुन राशी वाले दर्शक आज क्या नहीं करें वो बहुत इंपॉर्टन है उससे पहले जान लेते हैं कि आज क्या करना है तो मिथुन राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज के दिन के सफलता के लिए भगवान शिव के अराधना कीजिएगा भगवान शिव के अराधना कीजिएगा एक आधा किलो दूद का पैकेट भगवान के शी चर्णों में अरपन करके उस दूद का पैकेच या तो मंदिर में ही पुजारी को दान कर दीजेगा नहीं तो बाहर किसी को भी दे दीजेगा दूद का दान करके दिन के शुरुवात कीजेगा पूरा दिन आपका सफलताओं से बरा रहेगा अब बात कर लेते हैं कि आपको क्या नहीं करना है तो आज आपको पाटी इत्यादी में बने भोजन का सेवन नहीं करना है आज जो भी आप खाना खाएंगे भोजन करेंगे चाय लंच हो चाय डिनर हो चाय ब्रेकफास्ट हो घर में बनावा भोजन लंच डिनर ब्रेकफास्ट ही आपको करना है बाहर का बिलकुल खाना नहीं खाना है नहीं तो आज ऐसी डिटी की बड़ी प्रॉब्लम आपके साथ ह सकती है डी हाइडिशन की प्रब्लम हो सकती है तो आज बाहर का बनावा भोजन आपको नहीं करना है मिथुन राशी वाले दर्शक ध्यान रखेगा तो दर्शकों तीन राशियों के बारे में आपने पंडित जी से जाना अब बात करते हैं करक सिंग कन्य राशी की जाइए ब बार कराशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज आपके पास खुद को सही साबित करने के कई मोके आएंगे बहुत सारी अपरचिटीज आज आपके सामने आएंगे आपको उन अपरचिटीज को कैश करना होगा और अपने आपको साबित करना होगा उन अपरचिटीज को उन मो पूज़ बार बार नौक नहीं करती है, ध्यान रखेगा. तो आज जो भी आपको अच्छा मौका मिले, चाहे आपका कारिशेत्र हो, वर्किंग सेक्टर हो, चाहे आपका बिजनस हो, चाहे आपकी एजूकिशन हो, जो भी हो, अगर आज आपको मौका मिलता है, उसको अच्छीव कीजिए, फुल्फिल कीजिए उसको, पुट यवर हंडिट परसंट एफ़र्स, रस्ट लिव उन दा गॉट, घर में कोई पूजा सत्संग का प्रोग्राम आज बन सकता है, और यदि घर में कोई पूजा पाठ सत्संग का प्रोग्राम बने, तो सारे काम छोड़ कर, आज भगवान की अराधना भी कीजिएगा, पूजा सत्संग में बैठके सत्संग का लाव उठाईएगा, खरीदारी का आज योग बन रहा है, आपकी पॉकेट थोड़ी डिली होने वाली है, पॉकेट में जितने पैसे आज आप रखके निकलेंगे, उसमें से काफी पैसे जो हैं, आज आज आपकी खरीदारी में खर करना चाहिए, ताकि आज का दिन उनके लिए सफलताओं से भरा रहे, तो करकराशी वाली जो हमारे दर्शक हैं, आज के दिन की सफलता के लिए, मादुरुगा की अराधना करके दिन की शिरुवात कीजिएगा, निशित और पर आज का दिन आपके लिए सफलताओं से भरा अब बात कर लेते हैं करक राशी वाले हमारे दर्शकों को क्या नहीं करना है आज की तो करक राशी वाले जो हमारे दर्शक है आज शेर मार्केट में लेंदिन से आपको बचना होगा जुवा सटा लाटरी शेर मार्केट किसी की जमानत किसी की गारंटी इन सब चीजों से अगर आप किसी से बाद विवाद करते हैं बहस्वाजी आज आपको करनी नहीं लेकिन यदि हो जाती है किसे से बहस्वाजी आर्गुमेंट तो उस आर्गुमेंट में आपको सकस्स मिलेगी जीत आपके पास होगी यदि आप businessmen हैं, तो किसी जानकार की सलाव लेने की ज़रुत आज पर सकती है। और यदि किसी सलाव लेने हो, अगर आप कोई बड़ी डील कर रहे हों, और किसी की सलाव लेने हो, तो सलाव लेने में छोटे मत बनीयेगा, ہिच किजियेगा मत। अगर आपसे ज़्यादा कोई अनुभवी है तो उसकी सला पे चलिएगा हर नए काम के कानूनी और तकनीकी इन दोनों पहलूँ पर अच्छी तरीके से गौर करने के पशाध ही कोई नई डील साइन कीजिएगा किसी भी कागज पे साइन करें तो उसके आगे पीछे सब सोच लिजेगा वकील से राय ले लिजेगा टेकनिकल टीम से राय ले लिजेगा उसके बाद में सिगनेचर कीजिएगा आईए अब जान लेते हैं कि आज के दिन को सफल बनाने के लिए आपको क्या करना है तो आज के दिन की सफलता के लिए गायतरी मंतर का जाप करके कम से गम 11 21, 51, 108 बार गायत्री मंतर का जाप करके दिन की शिरुवात कीजिएगा, निशित और पर पूरा दिन सफलताओं से भरा रहेगा आईए अब जान लेते हैं हमारे जो सिंग राशी वाले दर्शक हैं, आज आपको क्या नहीं करना है तो हमारे सिंग राशी वाले जो दर्शक हैं, आज आपको अपने क्रोध पर, अपने गुसे के उपर, अपने आविश के उपर कंट्रोल रखना होगा अपनी वानी के उपर आपको कंट्रोल रखना होगा, मीठा मीठा बोलना होगा, गुस्से में खराब शब्द नहीं बोलने हैं, ये मुह से निकलेवे जो शब्द हैं, वो तीर का काम करते हैं, तो ध्यान रखेगा हमारे जितने भी सिंग राशी वाले दर्शक हैं, आज वान नियराशी वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज आपके उपर धेर सारी जिम्मेदारियां रेस्पॉंसिबिलिटीज आने वाली हैं, इसलिए कंधो को मजबूत रखेगा, क्योंकि जब रेस्पॉंसिबिलिटी आएगी तो उससे बचना नहीं है, उन या आपके आफिस की हों या घर की हों, सारी जिम्मेदारियों को अच्छी तरीके से निभाने में कामियाब भी हो जाएंगे, तो आज अगर आपको कोई टार्गेट दिया जाता है, तो डोंट गेट टूबी कन्फ्यूज, मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, हंड़ परसेंट आप कर पाऊंगे, इसलिए मन में लेक आफ कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए, मजबूत बनके उस रस्वंस्पिलिटीज को लीजेगा, उद्देश्य को पूरा कीजेगा, घर के कुछ पुराने जो अठके वे, लठके वे, जो काम है, रुके वे, जो काम है, उ आज अपने दोस्तों के साथ, अपने जीवन साती के साथ, अपने लवार के साथ, घूमने फिरने का प्लान भी आज आपका बन सकता है, आई दोस्तों जान लेते हैं, कन्यराशी वाले दर्शकों को आज क्या नहीं करना है, और क्या करना है, शुरुवात करते हैं, आज के के दिन को सफल बनाने के लिए क्या करें। तो कन्याराशी वाले जितने हमारे दश्रक हैं, आज के दिन के सफलता के लिए अज अपना गुस्सा आपका जो frustration है अपनी पतनी, अपने बच्चों, अपने दोस्तों के उपर नहीं निकाले, अपने साथियों, अपने अंडर काम करने वाले कुलिक्स के उपर आज अपना गुस्सा, अपना फ्रस्टेशन मत निकालेगा, बात बिगड सकती है, तो यह हाव टू कंट्रोल ओन यूर वर्ड्स, और अपने अग्रसिवनेस को आज थोड़ा सा कंट्रोल करके चलेगा, बाकी पूरा दिन आपका अच्छा रहेगा, तो दर्शको, पंडित जी ने आपको छे राशियों के बारे में बताया, आगे भी जानेंगे उनसे बाकी छे राशियों के बारे में, लेकिन यहां रुपते हैं एक छोट इसे ब्रेक के लिए, आप बने रही हैं हमारे साथ, ब्रेक के बाद एक बाफिर से आप सभी का स्वागत है, आज पंडित जी से बात हो रही है राशियों के बारे में, राशियों के अनुसार आज आपका दिन कैसा रहेगा, क्या कुछ खास आज आपको करना है, छे राशियों के बारे में हमने पंडित जी से जाना, अब चलिए बात करते हैं तुला राशियों के बारे में, चलिए शुरुवात करते हैं तुला राशी वाली जो हमारे दर्शक है आज अगर आपकी कोई पुरानी देनदारी है किसी को पैसे देने हैं आपको किसी से करजा ले रखा है अगर तो उस करजे को चुकाने में पुरानी देनदारी को चुकाने में आज आपको काम्याभी मिल सकती है पॉकेट आज हलकी होनी है निश्यत है किसी की देंदारी भी चुकानी है और कुछ जरूरी समान की शॉपिंग भी आज करनी पड़ सकती है इसलिए डेबिट कार, केडिट कार्ड में से पैसा कम होने वाला है पॉकेट में से पैसा कम होना निश्यत है, इसमें कोई दोराय नहीं है इसलिए अपनी पॉकेट का आज खास ख्याल रखेगा जेब का खास ख्याल रखेगा और ऐसी चीजे कता ही नहीं खरीदिनी है जो आपके काम में आने वाली नहीं हो expenses should be very careful जो ज़रुत की चीजे हैं वो ही खरीदेगा आज वरकिंग सेक्टर में आपके office में अगर आप अपने boss के साथ अपने साथियों के साथ कुछ आपके मन के original ideas अगर share करते हैं तो निश्यत तोर पे जो आपके ideas हैं उनको आपके boss आपके colleagues आपके साथ ही पसंद करेंगे और उनके ओपर workout होना भी शुरू हो सकता ही आईए अब जान लेते हैं तो लाराशी वाले जो हमारे दर्शक हैं उनको आज के दिन को सफल बनाने के लिए क्या करना है तो लाराशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज के दिन को सफल बनाने के लिए पक्षियों को दाना खिलाना है दिन सफलताओं से भरा रहेगा अब बात करते हैं तो लाराशी वाले दर्शकों को आज क्या नहीं करना है तो जितने भी हमारे लाराशी वाले दर्शक हैं आज को दिन को सफल बनाने के लिए, मासाहार का, नॉनवेज का सेवन, आज के दिन आपको नहीं करना, इस बात का ध्यान रखेगा, पुरा दिन आपका अच्छा बना रहेगा, चले बात करते हैं, ब्रश्यक राशी की, ब्रश्यक राशी वाले जो हमारे दर्शक है, आज के दिन को सफल बनाने के लिए, आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, सब पे चर्चा करेंगे, पहले जान लेते हैं आपके राशी फ़ल के बारे में, तो आज का दिन, सुभह से लेके शाम तक आपको बहुत व्यस्त रखने वाला है, बिजी रखने वाला है, दिन के फर्स कोई पुराना दोस्त या भूला विसरा रिष्टेदार अचानक आपके सामने आकर खड़ा हो से पता है और एक इंपोर्टन चीज है अगर आपके पास कोई आज चाहे आपका पुराना दोस्त हो, रिष्टेदार हो, मिलने वाला हो, कोई आये काफी समय बाद और अगर आपस कुछ पैसों की डिमांड करें, कुछ उधार पैसा मांगें, तो पहले आप अपनी सेविंग्स के उपर ध्यान रखेगा, अपनी पॉकेट का ध्यान रखेगा और आने वाले खर्चों का ध्यान रखेगा, उसके बाद ही अपने दोस्त रिष्टेदार को उधार आज आपको उधार नहीं देना है, इस बात का ध्यान रखेगा, चले बात कर लेते हैं कि आज के दिन को सफल बनाने के लिए आपको क्या करना है। वो बहुत important चीज होती ही कि आज किस चीज से बचे तो आज अपने दिमाग पर बहुत ज़्यादा जो नहीं देना है सिर्फ अपने काम के ओपर concentrate करना है निशित और पर दिन अच्छा रहेगा बात करते हैं धनुराशी की धनुराशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज आपके working sector में करम शेतर में यानि office में आपको कुछ नई responsibilities दी जा सकती हैं नए अधिकार दिये जा सकते हैं आपके काम में बडोतरी हो सकती है किसी creative काम में भी आज आपकी रूची बढ़ सकती है तो अगर आपको responsibilities दी जाती है तो घवराइएगा मत आप काम को मन से कीजिएगा निशित तोर पे आप भी खुश महसूस करेंगे अच्छा लगेगा कि मुझे आज काम मिला और मैंने इस काम को करके दिखाए एक self satisfaction आपको मिलेगा जरूरी समान की खरीदारी में आज शाम का समय बीटेगा एक विशेश बात घर में आज बड़े बुजुर्गों से बहस बादी में नहीं उलजना है देखिए एक बहुत इंपोर्टन चीज है आपकी जो बड़े बुजुर्ग हैं कई बार अगर आपको कुछ कहते हैं उसके पीछे जो है वो उनके जीवन की निचोड होता है उनकी लाइफ का निचोड होता है जो उन्होंने देखा है उसका निचोड है तो अगर बड़े बुजर्ग आपको कुछ कह रहे हैं, उनकी राए भी सुन ली, क्या पता वो राए, वो उनकी सलाह कभी वक्त पढ़ने पर आपके काम आ जाए इसलिए बड़े बुजर्गों से बहस बाजी मत कीजिएगा, उनकी बात को सुनिएगा और उसको अपने दिलो दिमाग में बठा के रखेगा आई जानते हैं आज के दिन को शुब बनाने के लिए क्या करें आज के दिन की सफलता के लिए किसी दस वर्ष से कम की करन्या के चरण छूकर ततपशात दिन की शुरुवात कीजिएगा निशित तोर पर आज आपका दिन सफलताओं से भरा रहेगा अब जान लेते हैं आज क्या नहीं करना है तो आज गारी चलाते समय अगर आप स्कूटी से जा रहे हैं आप मोटर साइकल से जा रहे हैं या आप अगर पैदल भी चल रहे हैं तो चलते समय गारी चलाते समय कार, स्कूटर, मोटर साइकल चलाते समय आपको सावधानी रखनी है आज गिरने पढ़ने चोट लगने का डर है भै बना रहेगा तो गाड़ी को उतनी ही स्पीड में चड़ाएगा जितना आप संबल सके और सडक पे भी चल रहे हैं तो चलते समय गिरने पढ़ने का ध्यान रखेगा तो तुला वरश्चिक धनू राशी के बारे में अपने पंड़े जी से जाना अब बात करते हैं अगली तीन राशी यानि की मकर कुम मीन के बारे में आई जान लेते हैं मकर राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं कैसा रहेगा आज का दिन आपके लिए आज सुबैसे ही किसी नए प्रोग्राम को लेकर आपके अंदर एक नई शक्ति एक नई एनरजी आपको फिल होती रहेगी अपने अफेर को लेकर आज आज आपको भी एकसाइटेड रहेंगे किसी से मिलना है तो उस से आज मिलने का बड़ा excitement आपके अंदर रहेगा दिल की बात जुबान पर लाने का आज का दिन सबसे अच्छा है आफिस में भी आज आपके promotion या salary बढ़ाने की बात चल सकती है आज के दिन को शुब बनाने के लिए क्या करना है इस पर चर्चा कर लेते हैं आज के दिन को शुब बनाने के लिए तुलसी जी में जल का अर्द देकर परिक्रमा करके फिर दिन की शुरुआत कीजेगा पूरा दिन अच्छा रहेगा आज क्या नहीं करें आज अपनी दिन चरिया को डिस्टब मत कीजेगा जो आपकी फिक्स दिन चरिया है उसके अनुसारी चलिएगा निश्यत तर पर आपका दिन सफलताओं से भला रहेगा बात कर लेते हैं कुमराशी की कुमराशी वाली जो हमारे दर्शक है आज आपको दिन के पहले हिस्से में दूसरों की मदद करने का सौभाग्य मिलेगा आज ऐसा कुछ हो सकता है कि दूसरों के हेल्प करना पड़ेगा किसी दोज से अरिश्टेदार को छोटा मोटा कर्ज भी आज आप दे सकते हैं किसी कथिन समस्या का समाधान भी आज के दिन निकल सकता है किसी भी कथिन सिचुएयशन में बढ़ों से सपला ले लिजिएगा और अपनों से दूर जाने کی स्थितिवी ऑसकती थोड़े दिनों के लिए गयात्रा का प्रोग्राम बन सकता है आज के दिन को शुब बनाने के लिए अपने घर में गव मुत्र का छड़काओ करें कपूर आर्ती करें ततपशाद घर से निकलें पूरा दिन अच्छा रहेगा घर में भी खुशिया बनी रहेगी आज क्या नहीं करें आज अपने माता पिता का अपने बड़ों का अनादर नहीं करना है अपने माता पिता को कटू शब्द नहीं बोलने हैं उनका दिल नहीं दुखाना इस बात का ध्यान रखेगा अंतिम राशी के बारे में बात कर लेते हैं मीन राशी के बारे में मीन राशी वाले जो हमारे दशक हैं, आज दिन के पहले हिस्से में आपको छुटमुट धन का लाब हो सकता है, नोकरी से जुड़े कुछ मुद्धे आज हल हो सकते हैं, ध्यान रखेगा कोई भी नोकरी शिरुवात में छोटी नहीं होती, बड़ी नहीं होती, एक बार एक्स दूरे को गुड़ और इलाइची मिला जल का अर्द प्रदान करने के पर शाद दिन के शुरुवात कीजिएगा, पूरा दिन सफलताओं से भरा रहे हैं, आज क्या नहीं करें, आज किसी को रुपय उधार मत दीजिएगा, रुपय उधार दें, तो ये सोच के दीजिएग कि अब वो पैसा आपके पास बापिस नहीं आने वाला है, तो दर्शकों आज के शो में हमने बात की राशी फल के बारे में, कैसे आपको अपनी राशियों के उनिसार अपना दिन शुब बनाना है, क्या कुछ खास करना है, पंडिजी ने आपको बताया, पंडिजी ये तम नमस्कार